नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप लोग ठीक होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। मंगलवार का दिन है और सुबह की साफ़ सफाई वगैरह मैंने कर ली थी, तो लाइट आ रही थी जा रही थी और कपड़े हो रहे थे दो तीन दिन के। सुनीता का आना लेट था, तो मैंने सोचा कि चलिए जब तक वो आती है तब तक मैं कम से कम धो दूँगी, क्योंकि लाइट का कुछ नहीं बन रहा था, बीच बीच में भाग रही थी और कपड़े ज़्यादा हो रहे थे। मैंने कहा चलिए जब तक वो आएगी कम से कम कपड़े धोए भी जाएं, निचोड़े तो बाद में भी जाएंगे और धूप अभी इतनी होने लगी है कि बिना ड्राई करे भी सूख जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने कहा चलिए जो मैं कर सकती हूँ। और देखिए मैं, आप लोग भी फिर कहेंगे कि जब सुनीता आए तो आप क्यों करते हैं। देखिए जी, मैं सही में बताऊँ, सुनीता मेरे पास है, मैंने उसे हेल्प के लिए रखा हुआ भी है, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि मैं अपने हाथ पैर बांध के बैठ जाऊँ कि नहीं, कम्प्लीटली उसी पे ही डिपेंड हो जाऊँ कि वो आएगी तो करेगी, नहीं तो काम नहीं होगा। तो जी बस इसीलिए मैं कहा चलिए मैं कर लेती हूँ। और यह सभी को पता है कि जब भरोसा ज़िंदगी का नहीं है तो किसी और का भरोसा कैसे करें। जो काम कर सकते हैं या जिस काम का टाइम है वो हो जाना चाहिए, तो वो उसमें कोई मुझे नहीं लगता कि कोई बुरी बात है, या बस सुनीता के ही ऊपर मैं रहूँ कि भाई वही आएगी तो करेगी। और मैं सही में बताऊँ, ये दो तीन दिन के कपड़े जो हो रहे हैं ये इसी वजह से हो रहे हैं क्योंकि वो लेट आ रही, या जब उसका आना होता है तो मुझे कहीं जाना होता है, कुछ इस तरीके का हो रखा था, तो उसी वजह से मतलब मेरा जो काम है वो रुक रहे थे। और कपड़े इतने सारे हो जाते हैं क्योंकि बच्चे भी हैं, अपने आप भी हैं, और फिर सर्दियों के कपड़े आपको पता ही है कि एक दिन के कितने निकलते हैं, कितने ही कम करके कर लो फिर भी बहुत कपड़े हो जाते हैं। तो मैं कहा चलिए जी मैं कम से कम धो देती हूँ, और जो हाथ से धोने के कपड़े थे, कान्हा जी के थे या मेरे नए कपड़े थे, वो भी मैं धो दूँगी। नए कपड़े मैं अपने खुद से ही धोती हूँ, मैं सुनीता से बहुत कम धुलवाती हूँ नए कपड़े अपने, जो शैम्पू वगैरह में धोने के होते हैं वो, तो उन्हीं को ही मैं यहाँ पे पहले डाल के निचो मतलब और भी काम जो है मेरे थोड़े बहुत हो जाएंगे। थोड़ा बहुत ही रह गया था काम, पहले तो मैंने कर लिया था, तो थोड़ा बहुत काम रह रहा था मेरा चलते फिरते बच्चों को भेजने के बाद थोड़ी सी करके इधर उधर सामान सा उठा धर के, तो मैं पहले मशीन ही लगाने लगी थी। और कपड़ों का ऐसा है जब आप लगाते हो तो फिर ये होता है कि चल थोड़ा सा और कर लो, थोड़ा सा और कर लो, निकाल दो, डाल दो, इस तरीके से करके हो जाता है। तो जी देखिए यहाँ पे मैं मशीन में से जो कपड़े धुल गए हैं उनको निकाल दूँगी और ड्राई करने के कपड़े ड्राई कर दूँगी। और ये जो चादर वगैरह थोड़ी बहुत झाड़नी रह रही थी उनको भी मैं झाड़ दूँगी, क्योंकि मैं रात को करके ही लेटती हूँ तो सुबह को इतनी भागा दौड़ी सी नहीं होती है। तो यहाँ पे मैंने अपनी जो है एक कमरे की बेडशीट झाड़ दी है, बाहर भी मैं साफ़ कर दूँगी। बाहर मैंने पहले साफ़ कर दिया था, लेकिन बच्चे जो हैं सुबह को स्कूल जाते हैं तो फिर थोड़ा बहुत सा हो जाता है। ऐसा नहीं है कि भाई साफ़ सुथरा ही बिल्कुल पड़ा रहता है, लेकिन बस वही है कि मैं बीच बीच में करती रहती हूँ, बच्चों को तैयार कर दे तो भी सामान उठा देती हूँ या कुछ भी। ऐसा नहीं है कि भाई मैं एक ही बार में करूँगी, मैं बीच बीच में करती रहती हूँ, जो भी दो सेकंड भी मिल गई तो उसी में ही मैंने कर लिया। और देखिए जी घर अपना है, मेरी ही जिम्मेदारी बनती है, बच्चों को भी मैं समझाती हूँ, सारा ही कुछ करती हूँ। भाई देखिए अपने भरोसे रह के काम करेंगे तो ज़्यादा बेहतर है, किसी के भी भरोसे रहेंगे तो काम जो है हमारे वो रुकते रहेंगे। और क्या बोलते हैं इसको, हाँ मतलब अपना ही भरोसे पे करिए आप, कोई हेल्प कर रहा है एक अलग चीज़ है, लेकिन कम्प्लीटली उसी के ही ऊपर डिपेंड हो जाना और काम छोड़ के बैठ जाना मुझे नहीं लगता कि ये किसी भी एंगल से सही है। तो जी देखिए साफ़ सफाई वगैरह हो गई है मेरी, और यहाँ पे अब जब मैं चाय पी रही हूँ थोड़ा सा बीच में मुझे रिलैक्स चाहिए होता है, क्योंकि जब भी मुझे थकान होती है तो मैं चाय पीती हूँ, नहीं तो मतलब मुझे ऐसा लगता है कि मेरा थकान की वजह से मेरा बॉडी पेन होना शुरू हो जाता है, तो इसीलिए मैं बीच बीच में एक दो बार चाय पीती रहती हूँ। तो जी ये रूम रह गया था, कृष्णा सो रहा था तो कृष्णा भी उठ गया। अब इस रूम की भी मैं बेडशीट वगैरह चेंज कर दूँगी और उसके बाद जो है मैं नहाऊंगी धोऊंगी अपने आप भी और कृष्णा को भी नहलाऊंगी धुलाऊंगी।
ऊपर करो अंगूठा, अंगूठा ऐसे रखो ऊपर को, अब करो। <laughs> दोबारा करो एक बार और।
तो जी देखिए कृष्णा भी नहा धो लिया था और इसकी हरकतें देखिए आप, ये मोबाइल में देखता है अलग अलग चीज़ें और उन्हें फिर देख के करता है। तो जी देखिए अब तक भी सुनीता जो है वो नहीं आई थी, तो मैं कहा चलिए मैं कपड़े निचोड़ लेती हूँ और क्या करूँ, नहा धो तो मैं ली थी, मैं सही में बताऊँ बस वही ये लालच सा रहता है लाइट का कि चलो भाई सूख भी जाएंगे धोए भी जाएंगे। तो जब सुनीता आई तो लास्ट का एक राउंड रह रहा था जो मैंने कपड़े जो है वो मतलब आके सुनीता ने जो निचोड़े थे, उससे पहले ही मैंने सारे कपड़े जो हैं वो धो भी दिए थे, निचोड़ भी दिए थे और मैं फैला भी आई थी। बस लास्ट का जो रह जाते हैं कपड़े एक राउंड वो था, तो वो बस आके फिर सुनीता ने किया। तो यहाँ पे मैं फटाफट से पहले जो है अपने कपड़े धो लूँगी, निचोड़ लूँगी और फिर मैं साथ के साथ ही उन्हें फैला दूँगी, क्योंकि भैया मुझे ना एक जल्दी इसलिए भी हो रही थी क्योंकि मुझे जाना था आशू के पास, गुड्डू की जो है तबीयत ख़राब हो रखी थी, उसकी जाड़ निकलवाई गई थी।
तो मुझे वहाँ जाना था और फिर मेरा ये था, मैंने कहा चलिए बच्चों के आने से पहले या दोपहर के खाने से पहले ही जो है मैं उधर से आ जाऊँगी, तो फिर मैं आके खाना वगैरह बना दूँगी। लेकिन उसकी सुनीता की वजह से लेट हो गया, तो फिर मैं अपने काम करने लगी, भाई चलिए जो भी है जाने से पहले फिर मैं करती हूँ कि मैं अपना खाना वगैरह ही बना देती हूँ, कम से कम जाऊँगी तो मुझे टेंशन नहीं होगी कि भाई मुझे वापस आके फिर खाना बनाना है, भागम भाग सी मच जाती है, वो वाला काम नहीं होगा। तो कपड़े वगैरह मैंने निच फैला दिए हैं निचोड़ के, और सुनीता आ गई थी तो आके ही अपना किचन का करने लगी है। और यहाँ पे मैंने रख दिया है खाना बनने के लिए साथ के साथ ही, क्योंकि ग्यारह साढ़े ग्यारह से ऊपर ही हो रहे थे जब सुनीता आई। तो मुझे ये था, मैंने कहा जब मैं जाऊँगी तो देखिए आधा एक घंटा तो बैठा भी जाता है और फिर टाइम लग जाता है, फिर बच्चों के आने का टाइम हो जाएगा, तो खाना बनाने का टाइम नहीं उस बीच में मिलता। तो इसीलिए बस यहाँ पे मैं बना रही हूँ उड़द की दाल जो धुली हुई होती है वो, और काली दाल मिक्स करके बच्चे भी खुश होकर खा लेते हैं। पीयू के डैडी को तो खैर वो फेवरेट दाल है। पीयू के डैडी की क्या हमारी साइड में सब इस दाल को बहुत खुश होकर खाते हैं, यूपी वाली साइड, मतलब हमारी साइड, यूपी में भी कई जगह है जो अलग अलग तरह का खाना खाते हैं। तो यहाँ पे मैंने दाल रख दी है उबलने के लिए, और साथ के साथ ही मैं जो किचन है उसको भी मैं समेटती जा रही। जो बर्तन सुनीता साफ़ कर रही है उनका पानी निचुड़ गया है तो उनको मैं रख दे रही हूँ। बड़े बर्तन नीचे रख दूँगी बास्केट में और छोटे बर्तन जो हैं वो मैं ऊपर रख दूँगी। तो बस मेरा साथ के साथ ही ये है कि काम होता रहेगा, बाद में फिर मुझे लगना पड़ेगा तो वो छुटकारा हो जाएगा। और ये भी है कि जब हम काम करते रहते हैं तो फ्लो बना रहता है काम का, और अगर हम काम छोड़ के एक बार भी बीच में बैठ जाए ना तो काम करने का मेरा मन नहीं करता। तो उसमें ये होता है कि चल तू इंदु थोड़ी सी देर और रेस्ट कर ले, थोड़ी सी देर और रेस्ट कर ले, कर लिए कोई नहीं, थोड़ी सी देर और रेस्ट कर ले, वो वाली चीज़ हो जाती है। तो इसीलिए बस फिर ये था कि चलो भाई जब मैं लग ही रही हूँ तो अपना करके ही हटूँगी। तो यहाँ पे मैंने दाल उबलने के लिए रख दिया है और मैं आटा बना दूँगी, और आटा बनाने के बाद मैं लगाऊंगी दाल में तड़का। तो जी देखिए यहाँ पे मैं लगाने लगी हूँ दाल में तड़का, तेल डाल दिया है मैंने, और यहाँ पे बस मैं खड़ी खड़ी और भी काम करती रहती हूँ। धनिया डालना है तो वो भी मैं साफ़ कर दूँगी, और दाल का जो प्रेशर है वो भी मैंने निकाल दिया है। बस धनिया जीरा डाल के और प्याज डाल के मैं छोंक दूँगी। मिर्च मसाले जो है वो मैंने दाल में उबालते हुए ही डाल दिए थे, तो ज़्यादा कुछ नहीं बनाना मुझे, सिर्फ मैं दाल और रोटी बनाऊंगी। दाल का भी यह है कि भाई दाल बना दी, तड़का लगा दिया और आटा बना के रख दिया है मैंने।
जब पीहू के डैडी हर आएंगे या बच्चे आएंगे तो रोटी फिर मैं साथ के साथ ही उतार दूंगी। तो बस ये हो गया कि मेरा आधे से ज़्यादा काम निपट गया। तो अब जब मैं जाऊंगी उधर तो मैं बिल्कुल टेंशन फ्री होके जाऊंगी, बिना इस टेंशन के कि भाई मुझे घर जाके खाना बनाना है, बच्चे आ जाएंगे, लेट हो जाएगा। होती है देखिए ये वाली जो टेंशन है। और फिर वही है कि जो काम अब हो रहा है तो उसे कर ही लेना चाहिए, बाद में भरोसे पे टिके रहे तो कुछ नहीं हो पाएगा। तो जी लीजिए दाल यहाँ पे बन गई है मेरी। और तब तक जो है सुनीता ने अपनी झाड़ू वगैरह लगाई है और ये इसका लगा, ये लगा रही है पोछा। और पोछा लगाने के बाद बस ये भी जाएगी और जो सुनीता ने कपड़े बाद में निचोड़े हैं उनको मैं फैलाऊंगी। तो दोनों रल मिल के कर लेते हैं तो जल्दी काम हो जाता है। तो देखिए इसने लगा लिया है पोछा और मैं भी बस अब तैयार होके जाऊंगी आशू के पास गुड्डू को देखने के लिए और थोड़ी देर में रुकूंगी उसके पास जाके।
तो जी सुनीता चली गई है और निपट गया है मेरा काम। टाइम बज गए हैं, देख लो साढ़े बारह बज गए। अगर मैं ना लगती तो अब तक शायद डेढ़ दो बजे होता ये काम। और देखिए घर साफ सुथरा कर दिया मैंने, इधर भी, इधर भी, ये बाहर भी और उधर भी सारा। तो जी अब मुझे जाना है आशू के पास, क्योंकि गुड्डू की तबीयत बता रहे थे पीयू के डैडी की ख़राब हो रही है ज़्यादा, उसकी जाड़ में दिक्कत है। तो मैं जाऊंगी उधर, मिल के आऊँगी। खाना दाल वगैरह मैंने बना दी, आटा भी बना के रख दिया सारा कुछ। सा-, साढ़े बारह हो गए, डेढ़ दो बजे तक बच्चे आवेंगे तो तब तक मैं बैठ जाऊंगी, फिर बच्चे और मैं दोनों उधर से इकट्ठे आ जाएंगे। तो जी चलिए अब उधर ही चलते हैं और देखती हूँ मैं वहाँ पे गुड्डू की क्या हालत है। तो जी मैं आ गई थी उधर से, ज़्यादा देर नहीं मैं बैठी, थोड़ी सी देर बैठ के आई क्योंकि फिर आ गई थी रूही, और थोड़ी सी देर क्या एक घंटा सारा तो हो भी गया ज़्यादा ही बैठे हुए।
कैसा पेपर हुआ मेरे बाबू का?
कैसा हुआ?
बहुत अच्छा।
कंप्यूटर का था ना?
हाँ जी।
कितनी मिस्टेक करके आई?
असाइनमेंट थी, असाइनमेंट थी।
रट्टे मार रखे थे हैं?
नहीं, पूरी लर्न थी। ट्यूशन वाली मैम ने भी लर्न करवाई थी।
बेटे तू क्या करे, नहीं तू क्या करे बेटे, तू फुर्ती में इतनी करे है ना काम की, तू मिस्टेक कर दे स्पेलिंग फिर रट्टे पर रट्टा।
कह रही रट्टे पर रट्टा, रट्टे पर।
तो जी चलिए पीहू अभी आई नहीं और पीहू के डैडी आ गए हैं, तो मैं पहले रोटी सेक देती हूँ क्योंकि उन्हें फिर जाना है पीहू को लेने के लिए। तो दुकान पे आ जाएगी ना वो, इतना है दुकान बंद है अभी।
हाँ दुकान पर आ।
चलिए जी मैं पहले फटाफट रोटी सेक दूँ बच्चों के लिए, और रूही पीहू नहाएगी क्योंकि सुबह ही ठंड होती है और जल्दी जाने लगी तो मैं सुबह ही नहीं नहलाती। अब ये नहा के तब फिर, क्योंकि सुबह को फिर स्कूल जाना, तो इसलिए इनका पानी लगा दे मैंने। ये दोनों बहनें नहाएंगी, वो भी आके और ये भी। तो चलिए खाना वगैरह खा लें पहले हम।
तो जी देखिए खाना वगैरह खाया, जब तक मैंने गर्म पानी लगा दिया था। और सुबह को मैं बच्चों को इसीलिए नहीं नहलाती क्योंकि सुबह ही बच्चों के जाने का टाइम जल्दी हो जाता है, बाल गिल्ले होते हैं, सूखते नहीं और उनको चोटी करके जानी पड़ती है। तो मैं इसीलिए इनको शाम को नहला देती हूँ स्कूल के आने के बाद। तो सुबह को ये ऐसे ही चल जाती हैं, फिर स्कूल से आके नहा धो लेती हैं। तो और उसके बाद फिर ये अपना रेस्ट कर लेती हैं थोड़ा बहुत जो होता है, और फिर इनको जाना होता है ट्यूशन चार, साढ़े तीन, चार बजे के करीब, साढ़े तीन बजे जाती हैं ट्यूशन। तो देखिए यहाँ पे दोनों बहनों को नहला दिया है मैंने और अब इनको मैं बाल वगैरह बना के बिठा दूँगी कंबल में। तो थोड़ी सी देर बैठ के रेस्ट करेंगी ये।
और मैं इन्हें आज मैं इनको ट्यूशन भी नहीं भेज रही थी क्योंकि अगले दिन जो है था ड्राइंग का पेपर, तो मैं कहा चलो कोई नहीं, तुम अपना रेस्ट करो आज। और यहाँ पे मैं आ गई हूँ किचन में चाय बनाने के लिए, क्योंकि वो भी दोनों नहाई धोई थी तो उनको भी ठंड लग रही थी, तो मेरा भी ये था कि चलिए मैं भी पी लूँगी क्योंकि काम निपटा के मैं पीती हूँ। तो मैंने सोचा मैं कहा चलो भाई बच्चे भी नहा धो लिए, उनको भी दे दूँगी मैं। तो जी चलिए, मैं तो आपसे यही कहूँगी कि हमेशा अपना जो काम है किसी के भी ऊपर मत छोड़िए, भले ही आपकी कोई हेल्प कर रहा है, लेकिन कोशिश कीजिए कि काम आपके हाथों से हो, आप खुद भी उसे करें। इसका ये भी फ़ायदा है कि चलिए काम तो होता ही होता है, साथ ही साथ हमारा जो शरीर है, कई बार हम लापरवाह हो जाते हैं कि जब कोई और करने लगता है तो हम उस काम को आलस में छोड़ने लगते हैं, तो बीच बीच में खुद भी करते रहें तो आपके भी काम का रूटीन बना रहेगा, शरीर भी सही रहेगा और सबसे बड़ी बात है कि काम भी आपका टाइम पे रहेगा और आपका रूटीन जो है वो बना रहेगा। तो चलिए बस फिर हम लोग तो पीते हैं चाय, आप लोग भी आइए और चाय का आनंद लीजिए और साथ ही वीडियो देख के बताइए कि वीडियो कैसा लगा। अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें। तो जी देखिए यहाँ पे बस मैं चाय भी पीऊँगी, थोड़ी सी इनको ड्राइंग में भी हेल्प करूँगी। तो चलिए आप लोग भी इंजॉय कीजिए, मिलते हैं जल्दी ही, तब तक के लिए बाय बाय, राधे राधे, अपना ध्यान रखिए।